नमश्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल नौलीज बैंक पर आपका हारदिक स्वागत है आज मैं आपके लिए एक महत्तपुन टोपिक लेकर आया हूँ आपको सुवस्त बनाने के विशे में आपको बहुत सारे बीमारियों से बचाने के विशे में अमर बेल किसी भी दर्द से लेकर बानू के रोग में बहुत अधिक उपियोगी आये जानते हैं इसके बारे में दोस्तों अमर बेल के बारे में लगबग हर व्यक्ति जानता है लेकिन इसके ओश्दियों गुणों के बारे में बहुत कम लोग जानते है विभिन परकार के रोगों को दूर करने में यह बहुत अधिकारगर है इसके गुनों की परसंसा जितनी भी की जाए कम ही है बिना जड़ वाली पेले रंग की परजीवी पोदा है जो पोधों या पेडों चड़ा हुआ मिल जाता है इसमें सफेद फूल खिलते हैं जो गुच्छों में होती है जिस पेड पर यह बेल चड़ जाती है वह पेड सूख जाता है तो आईए दोस्तों जानते हैं अमर बेल के कुछ चमतकारी फाइदे खुजली की दवा अमर बेल को पीस कर लगा देने से किसी भी परकार की खुजली खतम हो जाती है बरसात या जाड़े में उम्लियों के बीच सफेद होने खुजलाने या घाव होने पर इसके पोदे करस दिन में पांच से छे बार लगाने से बिलकुल रहात मिलती है हर प्रकार के दर्द की दवा है अमर बेल अमर बेल के पोदे वे बीच को कूच कर गठिया वाले हिस्से पर बांधने से तुरंत दर्द चला जाता है और मरीज को बहुत अधिकर रहात मिलती है पेट दर्द पेट फूलने वे अफारा होने पर इसके बीजों को जल में उबाले और पीस कर गाड़ा लेप बना लेए इस लेप को पेट पर लगाने से पेट की पिड़ा चली जाती है बालों के रोग आम के पेट पर चड़ी अमर बेल को बानी में उबाल कर उस पानी से सनान करने से उन्हे बाल उगने लगते हैं और गंजापन दूर होता है बालों को लंबा करने के लिए एक पाव अमर बेल लें और इसे लगबग तीन लिल्टर पानी में उबालें जब पानी आदा रह जाए तो इससे सुबह बालों को धोएं बाल लंबे होने लग जाएंगे और बालों की सभी परकार की समझ्याएं खतम हो जाएंगे तो दोस्तों आप भी अमर बेल के प्रियोग करके अपने लिए फाइदा उठा सकते हैं स्पेसली फोर दर्द और बालों के लिए तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी पराप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक वाशियर करना ना पूले इसके साथ साथ आप हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुख में बना सकते हैं और सुख में जीवन जी सकते हैं धन्यवाद दोस्तों